आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बाजार जैसी बहुत ही टेस्टी पाव भाजी की रेसिपी, जो कि सिर्फ 20 मिनट में हम बनाकर तैयार करेंगे। बिल्कुल बाजार जैसी बनेगी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी, ये मेरी गारंटी है। और आप इसको पाव के साथ खाएं या फिर रोटी के साथ, चावल के साथ, किसी भी तरीके से खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी यमी बनेगी, ये मेरी गारंटी है। तो कैसे बना सकते हैं बिल्कुल Street Style pav bhaji, आइए रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। इसके लिए आप सबसे पहले उबले हुए आलू ले लें। मैंने एक कढ़ाई में तीन उबले हुए आलूओं को हाथों से फोड़कर डाल दिया। इसके साथ ही दो से तीन टमाटर को रफली काट कर हम डाल देंगे। अगर आपके पास मटर है तो मटर भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर फ्रोज़न मटर का यूज़ किया है, आप इसमें फ्रेश ताज़ी मटर भी ले सकते हैं। इसके साथ ही चाहे तो गाजर भी ऐड कर सकते हैं। तो एक गाजर को मैंने छोटा-छोटा काट कर ऐड किया है। गाजर को पकने में थोड़ा टाइम लगता है, अगर आप बहुत ज़्यादा जल्दी में हो तो गाजर को आप स्किप भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप इसमें शिमला मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। शिमला मिर्च का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसके साथ ही बहुत ही जल्दी पकती है। तो एक शिमला मिर्च हरी लेकर उसको भी रफली काट कर मैंने डाल दिया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो पानी हमें इसमें इतना ऐड करना है कि सारी सब्जियां अच्छे से डूब जाएं, क्योंकि इसको अब हम ढककर पकाएंगे जब तक कि सब्जियां हमारी बिल्कुल अच्छे से गल नहीं जाती, एकदम सॉफ्ट नहीं हो जाती। तो लगभग यहाँ पर मैंने इसमें दो गिलास के करीब पानी डाल दिया है। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे नमक, ताकि जो हमारी सब्जियां हैं उनमें भी पानी थोड़ा नमक चला जाए और सब्जियां बिल्कुल भी फीकी फीकी ना लगे। इसके साथ ही इस रेसिपी में अपनी पसंद की कोई भी सब्जी आप डाल सकते हो। जो सब्जियां आपको पसंद हो, आपके फ्रिज में पड़ी हुई हो, वो आप डाल दें, और जो ना पसंद है तो आप हटा भी सकते हैं। इसके साथ ही मैंने बॉईल किए हुए आलू लिए, जिसका टेक्सचर बहुत अच्छा आता है सब भाजी में। और अगर आप चाहें तो कच्चे आलू का यूज़ भी कर सकते हैं, पर उसका टेक्सचर ज़्यादा अच्छा नहीं आएगा। तो देखिए मैंने डाला है एक चम्मच के करीब नमक। अब ढक्कन लगाकर इसको हम छोड़ देंगे लगभग 10 से 12 मिनट के लिए। आप चाहें तो सारी सब्जियों को कुकर में बॉईल भी कर सकते हैं। लगभग दो से तीन सीटी ले लें मीडियम हाई हीट पर, और नमक डालकर जो भी सब्जियां आप डाल रहे हैं तो आप उसमें प्रेशर कुकर में सीटी भी लगा सकते हैं, ऐसा भी कर सकते हैं। पर उसका टेस्ट थोड़ा सा कम मुझे लगता है आता है अच्छा। और इस तरह से ओपन में अगर आप बनाते हैं ना तो सब्जी का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है, भाजी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो बहरहाल स्ट्रीट्स में जैसे बनाया जाता है तो वो लोग ओपन में ही हमेशा बनाते हैं, तो वही रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पर देखिए सारी सब्जियों को ढककर मैंने थोड़ी देर पकाया था, लगभग सात मिनट के करीब पकाया होगा। सब्जियां थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई। इसके बाद मैंने मैशर से, पोटैटो मैशर से इनको इस तरह से मैश कर लिया। अभी ये अच्छे से मैश नहीं हो पा रही हैं, इसका मतलब है कि सब्जियां पूरी तरीके से नहीं गली हैं। अगर आपको बिल्कुल स्मूथ टेक्सचर चाहिए, अगर आप चाहते हैं बिल्कुल घुली मिली सब्जियां हों, एकदम बाजार वाला टेक्सचर चाहिए, तो आप सब्जियों को काफ़ी अच्छे से पानी डालकर और काफ़ी देर तक पकाएं ताकि आपकी सब्जियां अच्छे से बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएं और आप उनको बिल्कुल अच्छे से घोंट पाएं।
यहाँ पर देखिए लगभग 10 मिनट के करीब हो चुके हैं और सब्जियाँ हमारी बहुत अच्छे से गल गई हैं। तो अब इनको हम अच्छे से मैश कर लेंगे, पर इससे पहले यहाँ पर हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। जैसे डालिए मैंने एक चम्मच के करीब लाल मिर्च का पाउडर। लाल मिर्च अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। इसके साथ ही दो चम्मच के करीब ऐड करेंगे हम इसमें पाव भाजी मसाला। आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हो, होममेड भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपको होममेड पाव भाजी मसाले की रेसिपी चाहिए तो आप मेरा चैनल चेकआउट कर सकते हो। मैं तो हमेशा होममेड ही यूज़ करती हूँ, अगर आप चाहे तो बाजार का यूज़ करें, लेकिन पाव भाजी मसाला जो भी आप ऐड कर रहे हैं ना, तो उसका जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आता है। पाव भाजी मसाला हमेशा ही बहुत ही अच्छे ब्रांड का, अच्छी क्वालिटी का आप यूज़ करें, इतना ध्यान रखें, क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा एक की रोल प्ले करता है आपकी पाव भाजी की रेसिपी में। अगर पाव भाजी मसाला बहुत ही ज़्यादा फ्रेग्रेंट होगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होगा, तो आपकी भाजी भी बहुत ही टेस्टी बनेगी। अब एक बार मैशर से वापस से इस तरह से सब्जियों को बिल्कुल बारीक कर लें, मैश कर लें और इसके बाद में इसके लिए हम तड़का बनाकर रेडी करेंगे और पाव भाजी पर तड़का लगाएंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और हमारी भाजी बनकर तैयार हो जाएगी। तो भाजी को अच्छे से हमने स्मूथ कर लिया है। तो चलिए इसको हम साइड में रख देते हैं। अब हम लेंगे एक तड़का पैन, इसमें हम सबसे पहले ऐड करेंगे बटर। जी हाँ दोस्तों, जब भी आप पाव भाजी बनाएं तो बिना बटर के तो पाव भाजी बिल्कुल अधूरी है, तो आपको डालना है खूब सारा बटर। मैंने दो से तीन टेबलस्पून बटर डाला है और थोड़ा सा ऑयल भी डाल दिया ताकि हमारी जो बटर है वो जले ना। अच्छे से बटर को सबसे पहले मेल्ट कर लें और इसके बाद में इसमें सबसे पहले जाएगी हरी मिर्च। तो बिल्कुल बारीक काट कर आपको हरी मिर्च रखनी है, बारीक काट कर आपको प्याज रखनी है और लहसुन अदरक का पेस्ट भी ढेर सारा आपको तैयार करके रखना है। ये तीन तैयारी आपको करनी होगी इस तड़के को बनाने से पहले। तो मैंने तीन हरी मिर्च को यहाँ पर बिल्कुल फाइनली चॉप करके डाल दिया। इसके साथ ही एक प्याज को भी फाइनली चॉप करके डाल देंगे। थोड़ी सी प्याज मैंने बचा ली थी ताकि हम उसको पाव भाजी के साथ सर्व कर पाएं। और यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ लगभग एक से दो चम्मच के करीब पाव भाजी मसाला। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच के करीब कश्मीरी मिर्च पाउडर, जो कि कलर बहुत अच्छा देगी भाजी को, और एक चम्मच डालेंगे कसूरी मेथी, इससे भी बहुत अच्छी खुशबू आएगी। थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि हमारे तड़के में भी थोड़ा सा नमक चला जाए और प्याज जल्दी भुन जाए। मिक्स कर लेंगे सारी चीजों को, प्याज को हल्का सा भून लेंगे और इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक टेबलस्पून के करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट, यानी कि लहसुन अदरक का पेस्ट। मेरे पास हमेशा ही फ्रिज में रहता है तो मैं उसको यूज करूंगी। आप चाहें तो फ्रेश भी आप बनाकर ऐड कर सकते हैं या फिर स्टोर बॉट यानी कि मार्केट का लाकर भी आप ऐड कर सकते हैं। तो इसमें एक टेबलस्पून के करीब डाल दें आप जिंजर गार्लिक पेस्ट, लहसुन अदरक का पेस्ट, तो बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। इसको भी फटाफट से भून लेते हैं और इसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। थोड़ा सा पानी डालकर इस तड़के को तैयार कर लेंगे और इसको हम भाजी में मिक्स कर लेंगे।
तो देखिए यहाँ पर मैंने एक कप के करीब पानी डाल दिया है, इसको मिक्स कर लेते हैं और एक बार पानी में अच्छे से उबाल ले लेंगे। पानी में जैसे ही उबाल आने लगेगा तो बस ये हमारा तड़का बनकर बिल्कुल तैयार है। और बाजार वगैरह में ना बिल्कुल ऐसे ही बनाते हैं वो लोग, इस तरह से पानी बनाकर रेडी करते हैं। और बस ये देखिए इसमें उबाल आ चुका है, तेल पूरा ऊपर आ गया है, इसको साइड में रख देते हैं। भाजी में ये इस तरीके से तड़के को मिक्स करेंगे हम अच्छे से। और ये देखिए भाजी की कंसिस्टेंसी और कलर भी आप देख सकते हो। हमने इसमें लाल वाली गाजर डाली थी जिसकी वजह से भाजी का कलर बहुत अच्छा आया है। और हमें जिस तरह से मार्केट में वो लोग बनाते हैं ना तो उसमें कलर भी ऐड करते हैं, तो हमें कोई कलर भी नहीं ऐड करना पड़ा। अब बस ये देखिए तड़के को हमने मिक्स कर लिया। इसमें लास्ट में वापस से आप इसमें बटर डालना, खूब सारा बटर डालना। बटर डालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप इसको बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनाना चाहते हो तो। तो बटर को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। इसके बाद में पोटैटो मैशर से वापस से सब्जियों को अच्छे से मैश कर लें। तो आपने देखा होगा ठेले पर जब भी वो लोग पाव भाजी बनाते हैं ना तो इस तरीके से मैश करते जाते हैं। रीज़न उसका ये है कि ताकि हमें जो कंसिस्टेंसी है वो बिल्कुल स्मूथ मिले और साथ ही जितने भी फ्लेवर्स हैं वो आपस में ब्लेंड हो जाए, मिक्स हो जाए। तो बस एक बार टेस्ट कर लेना, अगर आपको नमक वगैरह कुछ भी कम लगे तो आप इसमें डाल सकते हो। तो मेरी रेसिपी में नमक बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। तो लास्ट में मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा नींबू का रस और इसको भी हम अच्छे से मिला लेंगे। नींबू डालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, एक बार नींबू आप लास्ट में ज़रूर ऐड करना, मिक्स कर लेना। और हल्का सा नमक ये देखिए लग रहा था मुझे, नींबू डालने के बाद कम है तो मैंने डाल दिया। और ये देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी यमी सी पाव भाजी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। इस पर अगेन हम लास्ट में ऐड करेंगे थोड़ा सा मक्खन और थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश धनिया ऐड करेंगे। इसको पाव के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, थोड़ा प्याज डालकर आप खाएं, बहुत ही ज़्यादा आपको यमी लगेगी। तो कैसी लगी रेसिपी लिखकर ज़रूर बताना, बनाने के बाद अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करना। मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। Thank you so much watching, bye bye.